तो आ जेड़े पांच सौ अस्सी हो गए अज मोहल्ला क्लिनिक, हुण तक पच्ची लाख पच्ची हज़ार तो ज्यादा, यानी कि सवा पच्ची ਲੱਖ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕ ਮੁਹੱਲਾ ਕਲੀਨਿਕਾਂ 'ਚ ਆ ਕੇ ਠੀਕ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਪਸ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ।
पंजाब में मान सरकार लगातार लोगों के हित में फैसले लेती रही है, फिर चाहे वो फ्री बिजली का मुद्दा हो या कोई और बात। और अब सरकार ने राज्य के लोगों को अस्सी और आम आदमी मोहल्ला क्लिनिक की सौगात दी है। पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान और दिल्ली के सीएम अरविंद केजरीवाल ने शुक्रवार को लुधियाना में अस्सी मोहल्ला क्लिनिक जनता को सौंपे, जिसके बाद अब राज्य में मोहल्ला क्लिनिक की कुल संख्या पाँच सौ अस्सी हो गई है, जो जनता के इलाज के लिए मौजूद रहेगी। आम जनता को क्वालिटी ट्रीटमेंट देने का वादा करने वाले पंजाब के सीएम भगवंत मान ने कहा कि राज्य में कुल पाँच सौ अस्सी आम आदमी या मोहल्ला क्लिनिक लोगों को फ्री चिकित्सा प्रदान करेंगे। सीएम मान ने कहा कि अरविंद केजरीवाल ने लुधियाना में अस्सी और आम आदमी क्लिनिक का उद्घाटन किया। हमारी सरकार पंजाबियों को उनके घरों में ही स्वास्थ्य संबंधी सुविधा मुहैया करवाने की पूरी तरह प्रतिबद्ध है। अब पूरे राज्य में पाँच सौ अस्सी क्लिनिक लोगों की सेवा में है।
तो आ जेड़े पांच सौ अस्सी हो गए अज मोहल्ला क्लिनिक, हुण तक पच्ची लाख पच्ची हज़ार तो ज्यादा, यानी कि सवा पच्ची ਲੱਖ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਲੋਕ ਮੁਹੱਲਾ ਕਲੀਨਿਕਾਂ 'ਚ ਆ ਕੇ ਠੀਕ ਹੋ ਕੇ ਆਪਣੇ ਘਰ ਵਾਪਸ ਜਾ ਚੁੱਕੇ ਨੇ। ਤੁਸੀਂ ਨਿਕਲੋ ਘਰੋਂ ਬਾਹਰ, ਤੁਹਾਡੇ ਘਰ ਦੇ ਸੌ ਮੀਟਰ ਇੱਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਜਾਂ ਇੱਧਰਲੇ ਪਾਸੇ ਮੁਹੱਲਾ ਕਲੀਨਿਕ, ਆਮ ਆਮ ਆਦਮੀ ਕਲੀਨਿਕ ਹੈ, ਉੱਥੇ ਜਾਓ, ਡਾਕਟਰ ਬੈਠੇ ਨੇ, ਇਕਤਾਲੀ ਕਿਸਮ ਦੇ ਟੈਸਟ ਨੇ, ਦਵਾਈਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਮੁਫਤ ਨੇ, ਲਿਆਓ ਦਵਾਈ, ਠੀਕ ਹੋ ਜਾਓ। ਸਰਕਾਰੀ ਹਸਪਤਾਲਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਈਨਾਂ 'ਚ ਲੱਗਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੀ ਨਹੀਂ ਪੈਣੀ। ਇਹ ਸਾਡੀ ਗਾਰੰਟੀ ਅਸੀਂ ਪੂਰੀ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਹਰ ਰੋਜ਼। ਉਨੱਤੀ ਹਜ਼ਾਰ।
आपको बता दें कि पहले फेज में राज्य में सौ क्लिनिक शुरू किए गए थे। इसके बाद सरकार ने चार सौ चार क्लिनिक दूसरे फेज में और अब तीसरे फेज में अस्सी क्लिनिक तैयार किए हैं। इसी के साथ राज्य में कुल पाँच सौ अस्सी मोहल्ला क्लिनिक शुरू हो गए हैं। ये आम आदमी क्लिनिक राज्य की जनता कल्याण के लिए काम कर रहे सीएम मान के ड्रीम प्रोजेक्ट में शामिल है। ये क्लिनिक वर्ल्ड क्लास ट्रीटमेंट और डायग्नोस्टिक सुविधाएं प्रदान करने वाले हैं। वहीं अभी तक इनमें पच्चीस दशमलव तिरसठ लाख मरीज निःशुल्क चिकित्सा सेवाओं का लाभ ले चुके हैं। बहरहाल ये तो थी मोहल्ला क्लिनिक की बात। इसके साथ ही आपको बता दें कि सीएम केजरीवाल इस कार्यक्रम में पहुंचे, जहां उन्होंने केंद्र सरकार पर भी निशाना साधा और कहा कि ये हमारा मजाक उड़ाते थे कि आपसे बॉर्डर स्टेट नहीं संभलेगा। आगे उन्होंने कहा कि हमसे तो संभल गया, इनसे मणिपुर क्यों नहीं संभला।
जो लोग हमारा मजाक उड़ाते थे चुनाव के पहले, कहते थे ये बॉर्डर स्टेट है, आम आदमी पार्टी से संभलेगा नहीं, बॉर्डर स्टेट है। आज हमसे तो बॉर्डर स्टेट संभल गया, उनसे मणिपुर नहीं संभल रहा। और जब मणिपुर में आग लगी हुई है, वो कर्नाटक के अंदर चुनावी रैलियां कर रहे हैं।